जै मसी की आप सभी को प्रभु एशु मसी के नाम में मदूर सलाम मैं डॉक्टर आर्पना प्रिया बात कर रही हूँ आपसे एक अनुभो शेयर करना चाहती हूँ कि कुछ दिन पहले की बात है जैसे मैं जा रही थी अपने अपने बच्चे को लेने स्कूल जा रही थी कार से तो जाते वक क्या हुआ था कि रास्ते पर बहुत सारी बेड़ बक्रिया थी तो भेड बक्रिया जब थी तो थोड़ा सा रास्ते में थी तो मेरा मैं जब जा रही थी तो मेरी गाड़ी एक बक्री को थोड़ी सी टच हो गई सिर्फ टच हो गई कुछ हुआ तो नहीं लेकिन वो जो चरवा था उन भेड़ बक्रियों का उसने मुझे मेरी गाड़ी रोकी और फिर मुझे कहा कि मैंने बक्री को बहुत चोट पोचाईए बहुत लगी है ऐसा उसने कहा और मुझे वो पैसे मांग रहा था कि उसके इलाज के लिए पैसे देदो तो फिर मैंने उसको कहा कि अभी मैं स्कूल जा रही हूँ आप वहां पे चलो मैं आपको देती हूँ तो कुछ समय के बाद चार-पाच लोग वहां पे आ गए उसकी आउरत आ गई उसकी बेटी आ गई उसके और कोई पहचान के दो-तिन लोग आ गए वह स्कूल के पास आ गए और वो मुझे बो कहने लगे कि मैंने उनके बकरी को बहुत जोर से गहरी चोट दे ही है और मैंने बहुत ही उसको मतलब हर्ट किया है कि जिस वज़े से खून बह रहा है और उसको अस्पतर ले जाना पड़ेगा तो मैंने का भई देखो मैं आके देखती हूं बकरी को और अगर बहुत ज्यादा लगी है तो मैं इलाज करा दूंगी लेकिन मैं बिना देखे कुछ पैसे ऐसे नहीं दे सकती तो फिर वो बोले के ठीक है आप आके देख लेना फिर मैंने मेरे बच्चे को ले लिया स्कूल से और हम लोग उनके घर गये वहां पर मैंने वो बेढ बक्रियों को देखा दो मैं ने कहां कौन सी ऑकरी वह गड़ी अगारी से टक्रा गई कौन से उसको लेके आओ तो फिर मैंने इनको चाहा कि आपने मुझ से कि बहुत लगी है ऐसा हुआ ऐसा हुआ तो बोले नहीं हमें ऐसा लगा लेकिन कोई बात नहीं मैंने का तो फिर में किस बात के पैसे दे दू आपको तो बोले नहीं रहने दू आप तो मैंने का ठीक है शुक्रिया थैंक्यू मैंने उनसे का कुछ लगा भी नहीं था बकरी त वह थोड़े नर्वस हो गए थे मुझे एक बात पता चली कि वह अपने भेड़ बख्रियों कि इस प्यार करतें बहुत ज्यादा प्यार करतें अपने बच्चों प्यार करतें कि थोड़ा सा भी किसी गाड़ी का टच हुआ तो उस गाड़ी के पीछे भागेंगे उनसे कहेंगे कि हमारी बकरी को बहुत जोर से लगें यह मतलब कितना परेशान होते हैं उनके भेड़ बकरियों के लिए तो इसी तरह से यह अनुभव मुझे इसलिए दिखाया प्रभु इशू मसी हमारा एक अच्छा चरवाहा है ऐसे बाइबल में योहान के शुभवरतमान में लिखा गया है कि मैं अच्छा चरवाहा हूँ और मैं अपने भेड़ बकरियों को जानता हूँ मेरी भेड़ बकरिया मुझे पहचानती है मेरी भेड़े मुझे पहचानती है और व मैं उनको जीवन देता हूँ मैं उनको नश्ट नहीं करता पर मैं उनको जीवन देने आया हूँ क्योंकि चोर तो चोरी करने आता है लेकिन एशुमसी के ते मैं तो उनके लिए जीवन देने आया हूँ क्योंकि मैं अपना प्राण देके उनको जीवन दे रहा हूँ अनन्त जीवन जो है वो एसउ मसी के ध्वारा ही है जो वो अपने भेढों के लिए देते हैं जो भेढों उस पर विश्वास करती है जो उसके पीछे चलती है जो उसकी वानी सुन के आवात सुन के उसको पहचानती है तो ऐसे भेड़ों के लिए वो अपना वो अनन्त जीवन देते है उनके लिए अनन्त जीवन उन्होंने दिया है और वो उनके लिए अपना प्रान देते है प्रान देके उनको बचा लेते है शैतान के अंधकार से शैतान दुष्ट से और उनके लिए वो अनन्त जीवन देते तो इस तरह एशुमसी भी हम भेडों का उत्तम चरवाहा है और वो हमारा हर वक्त ख्याल रखता है तो यह जो अनुभो मुझे मेरे जीवन में आया उससे मुझे यही पता चल रहा है कि भगवान नहीं आनुभो मुझे इसलिए दिखाया कि मैं प्रभु एशुपे विश्वास करूँ उसके उसके आगवाई वो मेरी अगवाई करता है वो मेरे आगे-आगे चलता है मैं उसकी भेड हूँ मैं उसके तो वो उस आदमी के पीछे ही पड़ जाता है तो इस तरह एशुमसी भी अपनी भेड़ों के लिए शैतान से लड़ पड़ते हैं शैतान के हाथों से उनको छुड़ा लेते हैं और एशुमसी खुद कहते हैं कि मेरे भेड़ों को मुझसे कोई भी नहीं छीन सकता वो मेरे है और सिर्फ मेरे रहेंगे और मैं उनके लिए अपना प्रान देता हूँ और उन्होंने दिया भी है अपना प्रान दिया है अपने कुर्बानी दी है पापों की शमा हमें मिल गई है और अरन्थ जीवन मिल गया है तो इस प्रकार से एशूमसी हमारा चरवा है, हम उसकी भेड़े है वो हर वक्त हमारे साथ है, हमारा खैल रखता है, हमारे आगे-ागे चलता है और हम उसके पीछे-पीछे चलते हैं यही दिखाने के लिए, यही समझाने के लिए मेरे मुझे एशु मसी ने वो आनुभो दिखाया कि देख वो चरवा अपने भेड़ों की जैसी रक्षा करता है और जैसे उनके लिए इतना परेशान हो गया था कि तुझे वो पूरी फैमिली तेरे पीछे-पीछे स्कूल तक आई, फिर स्कूल से तू उनके घर गई, उसकी भेड़ को देखा तो यह सब किस वज़े से हुआ कि वो चरवा अपने भेड़ों से बहुत प्यार करता था तो इसी प्रकार से इशु मसी भी अपने इशु मसी हमारा चरवा है हम उसकी भेड़े इसी प्रकार से इशु मसी भी मुझसे प्यार करता है मैं उसकी भेड़ हूँ हम सब उसके भेडे जो विष्वास करते हैं उसके उपर, वो हम सब उसके भेडे है और वो हमारे लिए शैतान से लड़ा पड़ता है, खोई भेडों को तो ढूंवता है, उसको अपने पास बुला लेता है और अनंत जीवन उनको देता है. धन्यवाद प्रभू मैं छोटी सी प्रेयर करना चाहती हूँ कि धन्यवाद प्रभू आपकी सुरक्षा के लिए जो हम जो आप हमें देते हैं हमेशा हर दिन हर समय हमारे साथ होते हैं आप हमारे चरवा हैं हम आपकी भेड़े हैं और आपकी रखवाली के लिए हम आपका शुपरियादा करते हैं, आपने हमारे लिए अपना प्राहन दिया, आप हमारी रक्षा करते हैं शैतान से और हमें आनंत जीवन भी आपने दिया है, धन्यवाद पिता, ये छोटी सी प्रेयर मैं प्रभेश मसी के नाम से करती हूँ, आमें, धन्यवाद, थैंक यू, जै मसी की